राधे राधे भक्तों, आज हम आपको कार्तिक महात्म के अध्याय चार की कथा सुना रहे हैं। कल के अध्याय में हमने आपको बताया था कि जालंधर की उत्पत्ति कैसे हुई थी। जब शुक्राचार्य जी ने समुद्र मंथन के समय देवताओं द्वारा अमृत को छले जाने का समस्त वृत्तांत जालंधर को बताया तो जालंधर को बहुत ही क्रोध आया। यदि आपने पिछले अध्याय की कथा अभी तक नहीं सुनी है तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसका लिंक प्राप्त कर लीजिए। अब गणेश जी को प्रणाम करके कथा प्रारंभ करते हैं। क्रोध में भरे हुए जालंधर ने घस्मर नामक दूत को बुलवाया और देवताओं के पास भेजा। घस्मर ने देवराज इंद्र की सभा में जाकर अभिमानवश ना तो मस्तक झुकाया, ना नमस्कार किया, बल्कि गरज कर कहा कि दैत्यराज जालंधर ने जो कुछ कहला भेजा है वह सब कान खोलकर सुन लो। उन्होंने कहा है कि मेरे पिता समुद्र का मंथन करके जो चौदह रत्न तुमने ले लिए हैं उन पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। भलाई इसी में है कि वे रत्न तुम हमको वापस लौटा दो। दूत के ये अभिमानपूर्ण शब्द सुनकर इंद्र भयभीत हो गया और विस्मय के साथ बोला कि समुद्र सदैव हमारे शत्रु दैत्यों की रक्षा करता है, इसलिए उसको हमने मत कर जो रत्न लिए हैं उन पर दैत्यों का कोई अधिकार नहीं है। दूत ने देवराज के ऐसे वचन सुनकर वापस लौटकर जालंधर को उत्तर सुनाया। इसको सुनकर जालंधर को बहुत क्रोध आया। देवताओं को जीतने का उपाय सोचने लगा। उसने सभी दिशाओं में दूत भेजकर और पाताल में संदेश देकर समस्त दैत्यों को बुला लिया और शुंभ निशुंभ को दैत्य दल का सेनापति बना दिया। उन्होंने दैत्य दल सहित नंदनवन में जाकर इंद्र की अमरावतीपुरी को चारों ओर से घेर लिया। तब देवराज इंद्र की आज्ञा से देवता भी युद्ध के लिए तैयार होकर मैदान में आ डटे। अनेक प्रकार के शस्त्र अस्त्रों से दैत्यों और देवताओं में युद्ध आरंभ हो गया। दोनों पक्ष एक दूसरे को मार गिराने लगे। चारों ओर रक्त की धाराएं बहने लगी। मरकर गिरे हुए हाथियों और घोड़ों से पृथ्वी भर गई। जो दैत्य समर भूमि में मर जाते थे उन्हें शुक्राचार्य जी अपनी संजीवनी विद्या से जीवित करने लगे। उधर देवगुरु बृहस्पति जी द्रोणाचल पर्वत की दिव्य जड़ी बूटियों का प्रयोग करके देवताओं को दोबारा जीवित करने लगे। जब देवगुरु बृहस्पति द्वारा जड़ी बूटियों के प्रयोग से देवताओं को जीवित करने का समाचार दैत्यराज जालंधर ने सुना तो उसने समस्त बलशाली दैत्यों को एकत्रित करके आज्ञा दी कि द्रोणाचल पर्वत उठाकर समुद्र में फेंक दो। जालंधर की आज्ञा पाते ही दैत्यों ने द्रोणाचल पर्वत उठाकर समुद्र में फेंक दिया और फिर घोर युद्ध आरंभ कर दिया।
दोबारा प्रारंभ हुए युद्ध में बहुत से देवता मारे गए। तब देवगुरु बृहस्पति जी एक बार फिर संजीवनी बूटी लेने द्रोणाचल पर्वत पर गए। पर्वत ना पाकर देवताओं का संहार होते देखकर देवगुरु घबरा गए और व्याकुल होकर बृहस्पति देव ने देवताओं से कहा कि शीघ्र ही यहाँ से भागो, क्योंकि ये दैत्य जालंधर के अंश से उत्पन्न हुए हैं, इसलिए तुम्हारे मारने से नहीं मरेंगे। देवगुरु बृहस्पति जी की यह बात सुनकर सब देवता घबरा गए और भयभीत होकर भागने लगे। जब समस्त देवता दसों दिशाओं में भागकर छिपने लगे, तब दैत्यराज जालंधर ने जीत के नगाड़े बजवाते हुए अमरावती नगरी में प्रवेश कर दिया। देवताओं के भाग जाने पर इंद्र की राजधानी अमरावतीपुरी शुंभ और निशुंभ के अधिकार में सौंपकर जालंधर देवताओं का पीछा करने के लिए सुमेरु पर्वत की ओर चल दिया। इंद्र आदि सब देवता दैत्यराज जालंधर को अपनी ओर आता देखकर भगवान विष्णु जी की स्तुति करने लगे। वे नतमस्तक होकर विनीत भाव से बोले, हे मच्छ कच्छ आदि अनेक रूप धारण करके अपने भक्तों के दुखों को मिटाने वाले, हे सारी सृष्टि का पालन तथा संहार करने वाले, शंख चक्र गदा और पद्म को धारण करने वाले प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। हे लक्ष्मी रमणा, हे दैत्यों का नाश करने वाले, हे पीताम्बरधारी, हे शरणागतों के रक्षक, आपको नतमस्तक नमस्कार है। जालंधर नामक दैत्य से पीड़ित हम देवताओं के समस्त संतापों को हरने वाले तथा चंद्र सूर्य दो नेत्रों वाले आपको नमस्कार है। जो कोई भगवान की इस संकट नाशक स्तुति को पढ़ता है, उसके समस्त संकट भगवान स्वयं दूर करते हैं। इसलिए हे राजा पृथु, भगवान देवताओं की स्तुति सुनकर और उनके महान दुखों को देखकर शीघ्रता से उठकर और गरुड़ पर सवार होकर जाने लगे। तब श्री महालक्ष्मी जी ने पूछा, हे प्रभु, आप कहाँ जा रहे हो? तब भगवान विष्णु ने उत्तर दिया कि तुम्हारे भाई जालंधर के भय से भयभीत तथा पीड़ित देवताओं की सहायता करने को जा रहा हूँ। प्रभु की यह बात सुनकर लक्ष्मी जी बोली, भगवान, मैं आपकी परम प्रिय हूँ, फिर आप मेरे भाई को कैसे मारेंगे? तब भगवान ने कहा, शंकर जी से उत्पन्न और ब्रह्मा जी के वचन के कारण हम जालंधर को कदापि नहीं मारेंगे। लक्ष्मी जी को ऐसा समझाकर शंख चक्र और खड़ग लेकर भगवान विष्णु जालंधर से युद्ध करने के लिए युद्ध भूमि में पहुंच गए। उस समय बहुत से दैत्य गरुड़ के पंखों के वेग से ही मारे गए। पवन से पीड़ित दैत्यों को देखकर जालंधर को अत्यंत क्रोध आया और वह स्वयं भगवान विष्णु के सम्मुख युद्ध करने को आ गया। उस समय जालंधर और भगवान विष्णु में घोर युद्ध हुआ।
उस समय बाणों से आकाश ढक गया। भगवान विष्णु ने जालंधर के रथ का चक्के और छत्र और बाण काट डाले तथा रथ के सब घोड़ों को मार डाला। यह देखकर जालंधर ने गरुड़ के मस्तक पर गदा से वार किया, जिससे गरुड़ देव मूर्छित हो गए। तब भगवान विष्णु ने तलवार से जालंधर की गदा को काट दिया। इसके बाद जालंधर और भगवान में कई वर्षों तक मल्ल युद्ध होने लगा और जालंधर और भगवान विष्णु के इस घनघोर युद्ध से सारा ब्रह्मांड भयभीत होकर कंपायमान होने लगा। भगवान विष्णु ने कहा, हे दैत्यराज, तुम्हारा और हमारा युद्ध करना ठीक नहीं, क्योंकि तुम लक्ष्मी जी के भाई हो। जालंधर ने कहा, प्रभु, यदि आप प्रसन्न हैं तो मैं आपसे यह वरदान मांगता हूँ कि आप लक्ष्मी और गरुड़ सहित मेरे यहाँ पर निवास करें। यह सुनकर भगवान विष्णु लक्ष्मी जी और गरुड़ के सहित उसके यहाँ रहने का वचन देकर चले गए। समस्त देवी देवताओं के स्थान पर दैत्यों की नियुक्ति करके जालंधर अपनी राजधानी में निवास करने लगा और देवताओं, गंधर्वों, किन्नरों आदि पर जितने भी रत्न थे वे सब छीनकर उसने अपने अधिकार में कर लिए। निशुंभ को शासन करने के लिए पाताल में भेज दिया। वहां पहुंचकर निशुंभ ने शेष आदि नागों को वश में कर लिया और इस प्रकार से जालंधर देव, यक्ष, किन्नर, गंधर्व और मनुष्य सबको अपनी प्रजा बनाकर पुत्र के समान तथा धर्म की नीति से उनका पालन करते हुए त्रिलोकी पर शासन करने लगा। कार्तिक महात्म अध्याय 4 समाप्तम। हरे कृष्ण।